हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे हैं और पढ़ाई को अच्छे से कंटिन्यू भी कर रहे हैं। आज हम बच्चों rajasthan board ने जो हाल ही में सिलेबस लॉन्च किया है उसको डिस्कस करेंगे ना। फिजिक्स का जो सिलेबस अभी हमें पता चला है उसको अपन डिस्कस करेंगे। वैसे बहुत सारे बच्चों को पता भी चल गया होगा कि सिलेबस आ चुका है, जिनको नहीं पता चल रहा है उनके लिए थोड़ा बहुत ब्रीफिंग मैं दे रहा हूँ। तो जल्दी जल्दी से एक बार के लिए पार्ट डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आप सभी को पता है कि फिजिक्स जो है वो टोटल हंड्रेड नंबर की है। फिजिक्स टोटल हंड्रेड नंबर की है, जिसमें डिवाइडेशन कुछ ऐसा चलता है कि सेवेंटी मार्क्स का तो थ्योरी होता है और थर्टी मार्क्स का प्रैक्टिकल होता है। फिर ये सेवेंटी मार्क्स भी बच्चों आगे डिवाइड होता है किस तरीके से, फिफ्टी सिक्स मार्क्स का तो आपका फाइनल पेपर लगता है, ये आप सभी को पता है, और फोर्टीन नंबर जो है वो आपकी स्कूल भेजती है बोर्ड के पास में, तो ये फोर्टीन नंबर तो सभी के जाते हैं। इवन ये थर्टी में से ऑलमोस्ट ट्वेंटी नाइन सभी के जाते हैं, मोस्टली वैसे थर्टी जाते हैं, कुछ एक बच्चे जिनकी किस्मत खराब है उनके सत्ताईस, अट्ठाईस और उनतीस तक जाता है। ठीक है, हमारी जो लड़ाई है वो किसके लिए होती है, फिफ्टी सिक्स नंबर के लिए होती है, ये आप सभी को पता है, ऐसा ही है। हाँ, बच्चों को प्रैक्टिकल्स में थोड़ा सा डर लगता है, तो ये थर्टी मार्क्स जो हैं ये तो सभी को पता है कि लगभग लगभग तीस के आसपास में ही मिलने वाले हैं, उनतीस तीस उनतीस तीस मिलने वाले हैं, लेकिन प्रैक्टिकल देते टाइम ये थोड़ा सा डर लगता है, है ना। चलो तो पहले एक बार के लिए प्रैक्टिकल को डिस्कस कर लेते हैं कि प्रैक्टिकल में उन्होंने क्या क्या किया है, ये, ये नंबर डिवाइडेशन किस तरीके से किया। तो आप सभी को पता है कि ये प्रैक्टिकल के जो थर्टी मार्क्स हैं, पता नहीं है तो भी समझ लो, ये जो थर्टी मार्क्स हैं ना ये तीन पार्ट में डिवाइड है। सबसे पहला पार्ट जो है दैट इज मेजर एक्सपेरिमेंट। सबसे पहला पार्ट कौन सा है बच्चों, मेजर एक्सपेरिमेंट का है। मेजर एक्सपेरिमेंट मतलब एक मेन एक्सपेरिमेंट आपको दिया जाएगा और वो टेन मार्क्स का होगा। वो कितने मार्क्स का होगा, टेन मार्क्स का होगा, और इसके लिए आपको ऑलमोस्ट वन ट्वेंटी मिनट्स भी मिलते हैं। फिर मतलब कुल मिलाकर के दो घंटे मिलेंगे इस मेजर एक्सपेरिमेंट को करने के लिए। फिर आपके पास में होता है माइनर एक्सपेरिमेंट। फिर क्या होता है माइनर एक्सपेरिमेंट, जिसे आप क्रियाकलाप बोलते हो, है ना। और दो क्रियाकलाप होंगे, कितने होंगे, दो होंगे, और एक चार नंबर का होगा, तो टोटल कितना हो जाएगा आपके पास में, एट मार्क्स इनके भी हो जाएंगे, और ये सिक्सटी मिनट में आपको कंप्लीट कर लेने होते हैं। तो कुल मिलाकर के थ्री आवर्स का जो ये जो पार्ट है वो हो गया। तो अब यहाँ पे देखो ten and eight, eighteen marks complete हो गए, अब ट्वेल्व रिमेनिंग हो गए। अब ये ट्वेल्व जो है तीन पार्ट में डिवाइड है। कैसा, फोर मार्क का आपका प्रोजेक्ट हो जाएगा, फिर आपका रिकॉर्ड जो आपने बनाया होगा प्रैक्टिकल्स जिसमें लिखे होंगे वो फोर मार्क का हो जाएगा। इसी के साथ में जो टीचर आएगा एक्सटर्नल वो भी आपका वाइवा लेगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये फोर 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 डिवाइड होकर के टोटल कितना बनाएंगे, ट्वेल्व मार्क्स बनाएंगे। और आप इनको ऐड करेंगे, that is ten plus eight plus twelve, And is equals to thirty. इस तरीके से आपका ये प्रैक्टिकल वाला सिनेरियो है। वैसे चिंता मत करो, प्रैक्टिकल बहुत सभी के सभी को पता है कि आसानी से हो जाते हैं इस स्कूल्स में, इतनी बड़ी कोई दिक्कत होती नहीं है। बस एक मन में घबराहट रहती है, वो रहनी भी चाहिए। आप ट्वेल्थ में हैं, इतनी बहुत घबराहट होनी भी चाहिए ताकि आप कुछ ना कुछ तैयार तो करें, नहीं तो बच्चे प्रैक्टिकल ही नहीं तैयार करके आते हैं। ठीक है, तो वो घबराहट होनी चाहिए, ये आपके प्रोग्रेस के लिए बहुत अच्छा होता है। चलिए आगे अपन डिस्कस करते हैं कि भैया ये 56 मार्क्स हमें कैसे मिलेंगे। तो rajasthan board की सबसे अच्छी बात यह है, इन्होंने मार्क्स को चैप्टर वाइज डिवाइड किया है। यूनिट वाइज की जगह बच्चों को फिक्स कर दिया है कि इस चैप्टर में इतने ही मार्क्स आएंगे, इस चैप्टर में इतने ही मार्क्स आएंगे। सबसे बढ़िया बात इस बोर्ड की यही है। चलिए डिस्कस करते हैं कि 56 मार्क्स कैसे मिलेंगे हमें। तो सबसे पहला जो यूनिट है आपकी स्थिर वैद्युतिकी इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, इसमें दो चैप्टर है बच्चों, आप सभी को पता है। पहला विद्युत आवेश और विद्युत क्षेत्र 4 नंबर का, और विद्युत विभव और धारिता 3 नंबर का। मतलब ये जो पूरी यूनिट है वो 7 नंबर की हो गई। स्थिर वैद्युतिकी कितने नंबर की हो जाएगी हमारे लिए? 7 नंबर का हो गया, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स 7 मार्क्स का है। फिर करंट इलेक्ट्रिसिटी अपने आप में एक यूनिट है, वो कितने मार्क्स की है? 5 मार्क्स की है। ये पहले भी 5 का था, अभी भी 5 का है। इवन इलेक्ट्रोस्टैटिक्स भी पहले भी 7 का, अभी भी 7 का ही है। फिर magnetic effect of electric current and magnetism, इसका मतलब विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव और चुंबकत्व। ये जो है इसमें दो चैप्टर हैं, पहला तो गतिमान आवेश और चुंबकत्व है, ये 4 मार्क का है, और चुंबकत्व एवं द्रव्य ये 3 मार्क का है। मतलब ये यूनिट वापस से कितने मार्क्स की हो गई? 7 मार्क्स की हो गई। और इसके बाद में आपके पास में विद्युत चुंबकीय प्रेरण, ये थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण और प्रत्यावर्ती धारा, ये दो चैप्टर हैं। विद्युत चुंबकीय प्रेरण एक चैप्टर हो गया, प्रत्यावर्ती धारा एक चैप्टर हो गया। प्रत्यावर्ती धारा 4 नंबर का है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण 3 नंबर का है। वापस से ये, ये यूनिट भी कितने नंबर की हो गई? 7 नंबर की हो गई। और फाइनली एक छोटा सा चैप्टर रह गया हमारे पास में, विद्युत चुंबकीय तरंगे, ये 2 नंबर का कर दिया। पहले कभी ये 3 नंबर का हुआ करता था, इस बार ये 2 नंबर का हो गया। तो आप गौर करो बच्चों, अगर आप फर्स्ट फिजिक्स से ही फर्स्ट से लेकर 5 यूनिट ये जो है ना, ये फर्स्ट फिजिक्स है। फर्स्ट फिजिक्स मतलब आपकी जो एनसीईआरटी की बुक आ रही है ना, फर्स्ट बुक, वो फर्स्ट बुक के अंदर इतने चैप्टर हैं, 8 चैप्टर उस फर्स्ट बुक के अंदर, और आप इनको ऐड करेंगे सात तीन इक्कीस, इक्कीस तो यहाँ से और 7 यहाँ से, 28 मार्क्स। कुल मिलाकर के आधे मार्क्स तो फर्स्ट बुक के हैं और आधे मार्क ही सेकंड बुक के हो गए। बात समझ में आई? तो यूनिट समझिए, अगर आप यूनिट देखेंगे तो 7-7 मार्क की तो 3 यूनिट हो गई, एक 5 मार्क की यूनिट हो गई और एक विद्युत चुंबकीय तरंगे जो है वो 2 मार्क का अलग से हो गया है आपके पास में। ये नंबर बहुत इजीली मिल जाएगा। वैसे तो सारे नंबर फिजिक्स में इजीली मिल जाते हैं, थोड़ी बहुत प्रैक्टिस की रिक्वायरमेंट होती है। आगे चलते हैं, सेकंड बुक की बात करते हैं। सेकंड बुक के अंदर पहला चैप्टर किरण प्रकाशिकी एवं प्रकाशिक यंत्र, बहुत बड़ा चैप्टर है, 7 नंबर का अकेला चैप्टर है, ध्यान में रखना। फिर तरंग प्रकाशिकी, उसे नेक्स्ट चैप्टर वो 5 नंबर का है, तो कुल मिलाकर के 12 नंबर की यूनिट हो गई है।
कुल मिलाकर के प्रकाशिकी जो पहले 11 नंबर की थी अब बढ़ा करके कितनी कर दी गई है, 12 नंबर की कर दी गई है, ध्यान में रखिएगा। फिर इसके बाद में एक छोटा सा चैप्टर है आपके पास में ड्यूअल नेचर ऑफ मैटर का, है ना, ये dual nature of radiation matter, मतलब, अ, विकिरण एवं द्रव्य की द्वैत प्रकृति, जिसमें फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को आप पढ़ोगे, प्रकाश विद्युत प्रभाव को आप पढ़ने वाले हो। ये 4 नंबर का यूनिट है। फिर परमाणु और नाभिक, परमाणु भी 3 नंबर का और नाभिक भी 3 नंबर का, मतलब 6 नंबर का तो ये यूनिट हो गया। और लास्ट वाला जो 14 नंबर का यूनिट है वो भी सिक्स, अ, सिक्स मार्क्स का है, ठीक है। तो आप देखेंगे कि सेकंड फिजिक्स के अंदर जो 4 यूनिट है ये भी 28 नंबर की हैं। तो आधा आधा हर एक किताब को इक्वली वेटेज दिया है, ऐसा नहीं है कि एक को ज़्यादा एक को कम। पहले ऐसा हुआ करता था कि सेकंड फिजिक्स का वेटेज ज़्यादा था और फर्स्ट फिजिक्स का वेटेज कम था, है ना, थोड़ा सा कम था, 1-2 मार्क का डिफरेंशिएशन रहता था। जैसे ये ऊपर वाला 27 का हुआ करता था और ये वाला 29 का हुआ करता था, लेकिन अब ऐसा उन्होंने नहीं किया है, अब दोनों का वेटेज क्या कर दिया है, सेम कर दिया है। ये बात ध्यान में रखो। चलो तो देखोगे तो सबसे बड़ा चैप्टर आपका किरण प्रकाशिकी है और इसके मार्क्स भी सबसे ज़्यादा है, 7 नंबर अकेला होल्ड करके बैठा है, ठीक है। फिर इसके बाद में अगर आप देखेंगे तो ये अकेला अर्धचालक युक्तियाँ, ये भी कितने नंबर का है, 6 नंबर का है, है ना। ये अकेले अकेले चैप्टर हैं, एक 7 नंबर लेकर के बैठा है, एक 6 नंबर लेकर के बैठा है। अगर किसी को पास होना है तो ये 2 चैप्टर याद कर जाओ, पास हो जाओगे। लेकिन इस चैप्टर में से नंबर लाना भी उतना ही मुश्किल है, लेकिन 2 चैप्टर याद किए नहीं तुम्हारा पास होना फिक्स हो जाएगा। क्लियर है ये बात तो। लेकिन अपन को पास होने के लिए थोड़ी काम करना है, अपन को तो सौ में से 100 ठोकना है पूरे फिजिक्स के अंदर। अरे लाने नहीं लाने। चलिए तो काम कैसे करेंगे बच्चों, एक सिंपल सी लाइन बता रहा हूँ, ये पूरा सिलेबस नहीं समझा रहा हूँ, आपके पास में आ गया होगा, नहीं तो मैं पीडीएफ में सेंड कर रहा हूँ। इवन पीडीएफ लेने की भी कोई जरूरत नहीं है, आपकी जो बुक है ना फर्स्ट फिजिक्स और सेकंड फिजिक्स, उसको उठा लो। तो फर्स्ट फिजिक्स में एनसीईआरटी की बुक के अंदर जितना दे रखा है, फर्स्ट फिजिक्स की बुक में एनसीईआरटी की बुक में जितना दे रखा है पूरा का पूरा याद करना है। rajasthan board ने कुछ भी नहीं हटाया है, rajasthan board ने एक पर्टिकुलर पॉइंट भी नहीं हटाया है। विषय सूची देख लेना फर्स्ट फिजिक्स की, और यहाँ तक और यहाँ तक पढ़ लेना, अध्याय 8 तक पढ़ लेना, आपको पता चलेगा विषय सूची का एक एक पॉइंट ऐसा का ऐसा उतार दिया, दिमाग ही नहीं लगाया rajasthan board ने कि भैया बच्चों को ऐसी की ऐसी फर्स्ट फिजिक्स पकड़ा दो। सीबीएसई ने बहुत चैप्टर को काटा है, लेकिन rajasthan board ने पूरा का पूरा फर्स्ट फिजिक्स ऐसा का ऐसा रखा है। सेकंड फिजिक्स में 2 माइन्यूट से चेंज किए हैं, बहुत छोटे से चेंज किए हैं। सेकंड फिजिक्स का जो पहला चैप्टर है ना बच्चों, किरण प्रकाशिकी और प्रकाशिक यंत्र, उसमें एक टॉपिक हट गया है, वो है परिक्षेपण, डिस्पर्शन, प्रकाश का परिक्षेपण। परिक्षेपण मतलब वर्ण विपतन, वर्ण विक्षेपण, सॉरी वर्ण विक्षेपण जिसे बोलते हैं, इंग्लिश में बोलेंगे डिस्पर्जन ऑफ लाइट।
डिस्पर्जन ऑफ लाइट, ये वाला पॉइंट जो है ये हटा है। किरण प्रकाशिकी में सिर्फ एक ही पॉइंट हटा है और वो कौन सा है, वर्ण विक्षेपण याद कर लीजिए या डिस्पर्जन ऑफ लाइट, ये हटा दीजिएगा। बस इस पॉइंट को हटा दो और सेकंड फिजिक्स में लास्ट ही लास्ट में आ जाओ। लास्ट ही लास्ट में एक चैप्टर है आपके पास में, अर्धचालक इलेक्ट्रॉनिकी, इसके अंदर एक बहुत बड़ा टॉपिक था ट्रांजिस्टर का, तो ट्रांजिस्टर पूरा हटा दिया है, नाम से ही नहीं है। मतलब उसके जो कॉन्फ़िगरेशन थे, कितने प्रकार का होता है, ट्रांजिस्टर स्विच की भांति व्यवहार करता है, ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर की तरह व्यवहार करता है, ट्रांजिस्टर इवन ऑसिलेटर बनाता है, वो सब हटा दिया, सब हटा दिया। तो ट्रांजिस्टर नाम से ही नहीं है। इवन मेरे हिसाब से नई वाली बुक्स के अंदर, एनसीईआरटी की बुक्स में ट्रांजिस्टर वैसे भी हटा हुआ है, ट्रांजिस्टर वैसे भी हटा हुआ है, ठीक है। तो ये बात ध्यान में रखना, सिर्फ दो माइन्यूट से चेंजेस हैं। अगर किसी के पास में पुरानी किताब भी है तो पहला माइन्यूट सा चेंज कौन सा है, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण या परिक्षेपण हटा दिया है, डिस्पर्जन ऑफ लाइट को हटा दिया है। इसके अलावा ट्रांजिस्टर जो एक पॉइंट था उसको भी क्या कर दिया गया है, हटा दिया गया है लास्ट चैप्टर से। इसके अलावा पूरी फिजिक्स में ऐसा कोई पॉइंट नहीं है जो उन्होंने नहीं हटाया, पूरा का पूरा याद करना है, एडी से लेकर चोटी तक ध्यान में रख लीजिएगा। तो इतना ही बोलूँगा कि सिलेबस पूरा ही याद करना है, ऐसा मत सोच लीजिएगा कि कुछ हटाया है कुछ नहीं हटाया। दो पॉइंट हटाए थे मैंने बता दिए, इसके अलावा पूरी किताब को आपको याद करना पड़ेगा। एक, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है तो बहुत बढ़िया, नहीं करना तो कर लीजिए, क्योंकि जितना भी सिलेबस है वो प्री अपलोडेड है इस चैनल के ऊपर, तो आपको हर एक पॉइंट के ऊपर एक अच्छे से वीडियो मिल जाएगा। अगर किसी टॉपिक में आपको चाहिए कोई, अ, हेल्प चाहिए तो प्लीज़ मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, कहीं कोई इशू नहीं है। आज के लिए इतना ही। Have a good day and take care.